नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, भाई बहन के प्यार का त्योहार rakshabandhan बेहद करीब है। इस बारी श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि 3 अगस्त को पड़ रही है। 3 अगस्त को हम rakshabandhan का त्योहार पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। पूरे साल कह सकते हैं तमाम बहनों को इंतजार रहता है अपने भाई को राखी बांधने का, भाई की कलाई पर राखी बांधने का ये दिन है। और इस दिन भाई जो हैं वो बहनों को आशीर्वाद देते हैं और ये विश्वास दिलाते हैं कि वो उनके साथ सदैव खड़े हैं। अगर किसी भी तरह की विपरीत परिस्थिति है, भाई का ये विश्वास दिलाने का भी त्योहार है और बहनें ये पूरे विश्वास के साथ भाई की कलाई पर rakshabandhan, रक्षा का जो सूत्र है वो बांधती हैं। बदले में आप कह सकते हैं भाई का विश्वास और स्नेह उन्हें मिलता है। दोस्तों, इस साल rakshabandhan की अगर हम बात करें, rakshabandhan का जो मुहूर्त है भद्रा काल इस साल अगर बात करें 3 अगस्त को बहुत कम समय के लिए है। भद्रा काल में rakshabandhan हम नहीं करते हैं, तो भद्रा काल को हम वर्जित मानकर अगर आगे की बात करें तो Shubh Muhurt शुरू हो जाता है सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट से। आप नौ बजकर उनतीस मिनट से साढ़े दस बजे तक पहले मुहूर्त में राखी बांध सकते हैं और उसके बाद आप 1:30 बजे से साढ़े सात बजे तक आप कभी भी rakshabandhan का त्योहार मना सकते हैं। दोस्तों, rakshabandhan पर मैंने इससे भी पहले वीडियोस बनाए हैं। rakshabandhan की थाली कैसे सजाएं उस पर पूरी जानकारी मैंने आपके लिए दी है वीडियो के जरिए, आप वो भी देखें। आपको मैं लिंक उसका शेयर करूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि किस तरीके से अपने भाई को आप rakshabandhan के दिन राखी बांधेंगे। पूरी विधि मैं बताऊंगी। मेरे भाई मेरे साथ हैं और मैं इन्हीं की कलाई पर राखी बांध के आपको बताऊंगी। आप भी उसी तरीके से राखी बांधेंगी। सामग्री पहले ही मैंने आपको बता रखी है। तो चलिए आपको अब मैं बताती हूँ कि किस तरीके से अपने भाई की कलाई पे इस rakshabandhan आप राखी बांधें। तो दोस्तों, थाली मैंने पहले से ही तैयार रखी है। थाली की सामग्री जैसा मैंने आपको अभी भी बताया कि मैंने पहले ही आपको बता दी है, तो आप उन तमाम चीजों के साथ इस तरह से आप rakshabandhan की थाली तैयार रखें। अब इस थाली में जो चीजें हैं उसे कैसे भाई को लगानी है और कैसे फिर हम राखी बांधेंगे, अब मैं आपको वो करके बताती हूँ। तो आपको मैं बता दूं सबसे पहले कि बैठना कैसे होता है। राखी जब आप बांधेंगी तो आपको बैठना है पूर्व दिशा की ओर मुंह करके। आपके भाई की का मुख जो है वो पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए और आप राखी उन्हें बांधेंगी। आप किसी ऊंचे स्थान पर उन्हें बिठाएंगी, कोई आसनी देंगी और तब आप rakshabandhan का त्योहार मनाएंगी। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। चाहे भाई आपके नहा के आए हों, शुद्ध वस्त्र पहने हों, लेकिन एक बारी आचमन करने का विधान है तो आप जरूर ये सांकेतिक तौर पर ये आचमन किया जाता है कि आप उनका स्नान करा रही हैं, तो आप ये जरूर करें। आप अपने ऊपर भी जल का छिड़काव करें और ये दोनों के ऊपर जरूर करना चाहिए।
इसके बाद आपको तिलक करना है। तिलक के लिए सभी सामग्री तैयार है, हल्दी, कुमकुम, दही, अक्षत। तो सबसे पहले मैं तिलक करूंगी हल्दी से। हल्दी से तिलक के बाद आपको तिलक करना है कुमकुम से और केसर से। अगर आप चाहते हैं, आपके पास केसर है तो आप उसमें केसर भी मिला सकते हैं, केसर आप अलग से भी तैयार कर सकते हैं। तो हल्दी के बाद केसर का आप तिलक कीजिए। भाई का सिर ढका होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना है। आप जब भी rakshabandhan का त्यौहार मनाने के लिए बैठेंगी राखी बांधने के लिए, भाई का सिर भी ढका होना चाहिए, आपको रुमाल उन्हें दे सिर ढकने के लिए, और आपका सिर भी ढका होना चाहिए। ये अभी मैं आपको बता रही हूँ, जब मैं भी राखी बांधती हूँ तो सिर ढका होना जरूरी होता है, तो आप इस बात का भी ध्यान रखें। कुमकुम के बाद आप तिलक करेंगी दही से। तिलक करने के लिए मैं अनामिका उंगली का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि भाई मेरे बड़े हैं। जब भी आप किसी बड़े को तिलक लगाती हैं तो अनामिका उंगली से, आप छोटे भाई को राखी बांध रही हैं तो आप अंगूठे का इस्तेमाल कर सकती हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इसके बाद अक्षत, अक्षत भी आप तिलक पे जरूर लगाएंगी। अक्षत लेते वक्त इस बात का आपको खास ध्यान रखना है कि अक्षत अखंड हो। जो चावल आप लेती हैं, अक्षत का मतलब ही होता है अखंड, तो आपको अखंड चावल लेना है। इसी अक्षत से आप भाई को अक्षत देंगी। साथ ही जो भी पुष्प है आप वो भी भाई के ऊपर छिड़केंगी। तो ये जो एक विधि होती है, पूरा ये तरीका होता है कि आपको अपने भाई के इस दिन पूजनीय है, आपसे आपको उनकी पूजा करनी है। अब आपको राखी बांधना है। उसके पहले क्या करना है, आपने देखी मेरी थाली पे एक नारियल है। नारियल देने का जो महत्व है वो मैं आपको साथ में बता दूं। नारियल इसीलिए दिया जाता है भेंट स्वरूप। आप ये भाई को राखी बांध रही हैं उसके पहले भेंट स्वरूप देंगी और भाई अपने हाथ में रखेंगे इस नारियल को और फिर आप बांधेंगी। तो मैं अपने भाई को ये नारियल भेंट स्वरूप दे रही हूँ। ये भेंट इसलिए दिया जाता है, नारियल शुभता का प्रतीक होता है, श्री लक्ष्मी का प्रतीक होता है। तो आप अपने भाई के जीवन में खुशहाली चाहती हैं, सुख समृद्धि चाहती हैं, इसीलिए उनको भेंट स्वरूप rakshabandhan के दिन नारियल जरूर दीजिए। आप उपहार में अन्य चीजें भी दे सकती हैं, लेकिन नारियल का विशेष महत्व है। नारियल में मैंने देखिए ये इस पे नारियल जब भी आप किसी को भेंट देते हैं या भगवान को भी अर्पित करते हैं तो उस पर एक वस्त्र जरूर रखते हैं। तो नारियल पे वस्त्र के बदले मैंने कलावा लपेटा है, आप भी इसी तरीके से रख सकती हैं, अपने भाई के हाथ में उपहार स्वरूप दे सकती हैं। इसके बाद राखी मैं बांधूंगी। नारियल भाई के हाथ में ही रहेगा। दाहिने हाथ में आप राखी बांधेंगी तो दाहिने हाथ में भी आपके भैया राखी रखे, रख, रखेंगे ये नारियल और आप फिर राखी बांधेंगी। राखी बांधते समय आपको मंत्र का उच्चारण कर लेना है। मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए दे रही हूं और मंत्र इस प्रकार है।
येन बद्धो बलिराजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वाम प्रतिबध्नामि रक्षे माचल माचल। इस मंत्र के साथ आपको राखी बांधनी है अपने भाई की कलाई पर, इस बात का ध्यान रखें। मंत्र आप पहले से याद कर सकती हैं और उसके बाद भाई की कलाई पर राखी बांधें। तो राखी अब मैंने बांध ली है और अब बारी आती है आरती की। आरती की थाली पहले से आप तैयार रखिए और इसके बाद आपको भाई की अपने आरती उतारनी है। आप आरती की थाली को जैसे मन वैसे सजा सकती हैं। आप स्वास्तिक का निशान बना लें। बाती हमेशा दो बातियों की लगाएं, इस बात का आपको खास ख्याल रखना है, ये जरूर ध्यान रखें। तो ये आरती की थाली मैंने तैयार रखी थी। अब भाई की आप, आप भी आरती उतारिएगा। आरती आपको 3 बार या 5 बार उतारनी होती है। आरती के बाद आपको अपने भाई का मुंह मीठा कराना एक महत्वपूर्ण काम। जो भी मिठाई आपके भाई को पसंद है वो मिठाई आप जरूर भाई को rakshabandhan के दिन खिलाएं। और अब बारी आती है जल की। किसी भी पूजा विधि को समाप्त करते वक्त भी आचमन जरूरी है, तो आप एक बार फिर से जल का आचमन जरूर करेंगे। इस दिए को क्या करना है, आपने इस दिए को उठा के मंदिर में रख देना है। इस दिए को तुरंत आप बंद नहीं करेंगी, क्योंकि ये दिया जब तक चलता रहेगा जब तक ये इसमें ये घी है। आपको ऐसा नहीं कि आपने इसे यहाँ से हटाया और फिर इसे बंद कर दिया, आप इसे अपने घर के मंदिर में रख सकते हैं। तो ये पूरी संपूर्ण विधि हुई जो मैंने आपको बताई करके। इसी तरीके से आपको भी इस rakshabandhan पर राखी अपने भाई की कलाई में बांधनी है। और rakshabandhan के दिन एक और जो खास चीज होता है, इस पूरी प्रक्रिया के बाद भाई और बहन एक दूसरे का आशीर्वाद लेते हैं। अगर भाई आपसे बड़े भी हैं तो भी, और अगर भाई आपसे छोटे भी हैं तो भी, बहन छोटी बड़ी कुछ भी हो, भाई इस दिन बहन का आशीर्वाद जरूर लेते हैं। तो चाहिए ऐसा करना कि भाई राखी बंधवाने के बाद जब पूरी विधि खत्म हो जाए तो बहन को प्रणाम करें। ये बहुत ज़रूरी है आशीर्वाद लेना rakshabandhan के दिन। और आपको इस तरह से अपने दोनों हाथों को रखकर अपने भाई के सिर पे आपको आशीर्वाद देना है, तो ये बहुत ज़रूरी है। Thank you. तो इस तरह से भाई आपसे छोटे हैं बड़े हैं, ज़रूर आपका आशीर्वाद ले rakshabandhan के दिन, और वो अपने प्यार के तौर पर कोई भी तोहफा आपको देंगे, आपको कबूल करना है। तोहफे के ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी किस तरीके का तोहफा देना चाहिए rakshabandhan के दिन, क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये भी ध्यान रखना। हालांकि इस दिन भाई कुछ भी उपहार देते हैं, प्यार से देते हैं, और उस प्यार की ही ज़रूरत होती है एक बहन को। तो इस तरीके से आप भी बड़े ही हर्षोल्लास के साथ में इस rakshabandhan के त्योहार को मनाएं। ये संपूर्ण जानकारी आपके ज़रूर काम आएगी, मैं ऐसा विश्वास रखती हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो आप वो भी पूछ सकते हैं। अगर इसी तरह के वीडियोस आप देखना चाहते हैं, मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं, तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।